सब्सक्राइब कीजिए हमारे Hindustan Ki Aawaz यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।
कबीरदास जी ने कहा था, सोच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। यहाँ आकर आपसे तमाम बातें करते हैं, कहते हैं कि आपकी सुरक्षा करेंगे। मैं पूछती हूं, अगर आप इतने बड़े राष्ट्रवादी हैं, आप इतने बड़े तपस्वी हैं, तो आप किसान को सुरक्षित क्यों नहीं रखते? आप नौजवान को सुरक्षित क्यों नहीं रखते? आप मेरी बहनों को सुरक्षित क्यों नहीं रखते? क्या सुरक्षा के लायक नहीं है इस देश के वासी? तमाम भ्रष्टाचार, तमाम भ्रष्टाचार इनके शासनकाल में हुआ, लेकिन इन चीजों का जवाब आपके सामने कभी नहीं दे पाते। जब जब आपके सामने आते हैं तो सिर्फ बड़ा बड़ा प्रचार होता है, सिर्फ फिजूल की बातें होती हैं, आपको नए सपने, नई उम्मीद दिलवाते हैं, लेकिन जो पुराने सपने दिलवाए थे पांच साल पहले, जिनको इन्होंने चूर चूर कर दिया, इनके बारे में आपको एक भी लफ्ज नहीं कहते। आदिवासियों पर हमला करना इस देश की आत्मा पर हमला करना है। इंदिरा गांधी जी मेरी दादी थी, बचपन से हमें उन्होंने सिखाया, हमें कहती थी जो भी आप आदिवासी उनको छोटे-छोटे पुरस्कार देते थे, घर पे लाती थी, हमें दिखाती थी और हमें आपकी सभ्यता, आपकी संस्कृति के बारे में सिखाती थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि वह हमेशा कहती थी कि जो आपकी संस्कृति है, जंगल, जानवर, जमीन से जो आपका जुड़ाव है, जिस तरह से आप जमीन, जंगल, जानवरों की रखवाली करते हैं, उससे पूरी दुनिया को सीखना चाहिए। वो हमेशा कहती थी कि सबसे आधुनिक सोच, कि सबसे आधुनिक सोच जंगल, जानवरों और जमीन के प्रति आदिवासियों की ही सोच थी कि किस तरह से आप उनकी रक्षा करके इंसानियत की ही रक्षा करते हैं। तो ये बातें मुझे बचपन से याद हैं, इसीलिए मैं इंदिरा जी की पोती हूं और आज आपके सामने खड़े होकर आपसे एक आग्रह करना चाहती हूं। मैं आपसे कहना चाहती हूं कि आप पूरी तरह से जागरूक बन जाइए। आपको गुमराह करने की कोशिश हो रही है, आपका राजनीतिक इस्तेमाल हो रहा है और पांच सालों के लिए आपका निरादर किया गया है, आपको नकारा गया है। आज चुनाव आ रहे हैं तो बड़े-बड़ी बातें हो रही हैं मंच से, और जिस मंच पे बैठे हुए नेता हैं, जो भी नेता हैं, चाहे मैं हूं, चाहे सीएम साहब हैं, चाहे भूरिया जी हैं, या चाहे भाजपा के तमाम नेता और प्रधानमंत्री हैं, जितने भी नेता इस मंच पे बैठते हैं, आपके सामने प्रचार करने आते हैं, उन सबको आपने बनाया है, उन सबको आपने मजबूती दी है। आपकी शक्ति के बिना किसी नेता की हिम्मत नहीं है कि वो आकर मंच पे खड़ा हो। इसीलिए मेरी बहनों और मेरे भाइयों, अपनी शक्ति को पहचानिए, जागरूक बनिए। एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ रही है आपके सामने। ये जो वोट है आपका, ये बहुत कीमती है, इसको व्यर्थ मत करिए। इसको व्यर्थ करने का मतलब है कि पांच और साल आप भुगतेंगे। आप एक ऐसी सरकार को भुगतेंगे जो भ्रष्टाचार, झूठ और आपको दबाकर आगे बढ़ेगी। आप जब अपनी आवाज उठाते हैं, जब किसानों ने प्रदर्शन किया, उन पर गोली मारी गई। जब आदिवासी प्रदर्शन करते हैं, उनको दबाया जाता है। जब नौजवान अपना हक मांगता है, उनको दबाया जाता है। उत्तर प्रदेश की तो महिलाएं जब प्रदर्शन करती हैं, उनको पीट कर उनको जेल में डाला जाता है। ये कोई लोकतंत्र नहीं है बहनों और भाइयों। लोकतंत्र आपका है। लोकतंत्र का मतलब है ये देश आपका है। इसीलिए आज इस मंच पर खड़े हुए मैं इंदिरा जी की याद आपको दिलाते हुए ये कहना चाहती हूं कि आप अपनी शक्ति को पहचानिए। आप एक ऐसी सरकार लाइए जो आपकी शक्ति वापस अपने हाथों में दे। ऐसे नेताओं को आगे बढ़ाइए जो फिजूल की बातें करने के बजाय आपको ये बताए कि आपके लिए क्या किया है और आपके लिए क्या करने जा रहे हैं। आज भाजपा के नेताओं, नेताओं का एक ही प्रचार है कि किसान या सम्मान योजना निकाली है उन्होंने, जिसके जरिए छह हजार रुपए हर साल आपको दिए जाएंगे। आपको पांच सालों के लिए नकारा, आपकी जरूरतों को ठुकराया, आप कर्ज में डूब रहे थे, आपके कर्ज को किसके लिए कोई सहायता नहीं दी। जो आत्महत्या कर रहे थे उन्हें आत्महत्या करने दी।
और आज चुनाव के दो महीने पहले किसान सम्मान योजना निकाली है और मैं आपको बताती हूं कि इस किसान सम्मान योजना से आपको क्या मिलेगा। हर रोज अगर आपके परिवार में चार या पांच सदस्य भी हों, अगर आपको छह हजार रुपए सालाना दे भी दिए, जो कि मैं नहीं समझती कि आपको कभी देंगे भी, लेकिन अगर दे भी दिए तो हर सदस्य के एक दिन में दो रुपए बनते हैं। भाइयों और बहनों, इस महंगाई के जमाने में बताइए, ये किसान सम्मान योजना है कि किसान अपमान योजना है? ये आपको सम्मानित कर रहे हैं या आपको अपमानित कर रहे हैं? कांग्रेस पार्टी के नेता जब आपके सामने आते हैं, आपसे ठोस बात करते हैं, आपसे ये बात करते हैं कि आपके लिए क्या करने जा रहे हैं। कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि हर गरीब परिवार को बहत्तर हजार रुपए सालाना सरकार देगी और ये बहत्तर हजार रुपए मेरी बहनों के खातों में जाएंगे। और कांग्रेस पार्टी ने ये योजना इसलिए बनाई क्योंकि आपसे झूठे वादे किए गए थे। आपसे कहा गया था कि पंद्रह लाख रुपए आपकी जेब में डाले जाएंगे, लेकिन मोदी जी ने एक रुपया आपको नहीं दिया। बड़ी बड़ी योजनाएं के बारे में बात करते हैं। उज्ज्वला योजना कहा था। मेरी बहनें, आपको अगर एक गैस का सिलेंडर मिल भी गया हो तो उसके बाद एक सिलेंडर आपको खरीदने, आपको खरीदना पड़ा इतनी महंगे दाम पे कि किसी ऐसी महिला से मैं नहीं मिली कि उसको दूसरा सिलेंडर मिला हो। इस तरह की फिजूल की योजनाएं के बजाय कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि बहत्तर हजार रुपए सालाना आपको मिलेंगे, ताकि आप कम से कम गरीबी की दलदल में निकल से निकलने की उम्मीद रख पाएं, अपने पैरों पे खड़े होने की उम्मीद रख पाएं। इसके अलावा सरकारी अस्पतालों में शिक्षा, स्वास्थ्य का जांच और इलाज मुफ्त में होगा। सरकारी पाठशालाओं में बारहवीं कक्षा तक शिक्षा मुफ्त में मिलेगी। मेरे नौजवान भाइयों के लिए अगर आप अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो तीन सालों के लिए आपको किसी भी परमिट या परमिशन की जरूरत नहीं होगी। भाजपा के शासन में चौबीस लाख रोजगार, सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं। कांग्रेस पार्टी ने यह तय किया है कि अपनी सरकार के बनते ही एक साल के अंदर अंदर वो चौबीस लाख रोजगार भर दिए जाएंगे। दस लाख ग्रामीण स्तर पर रोजगार बनाए जाएंगे। मनरेगा को मजबूत किया जाएगा। सौ दिन से डेढ़ सौ दिन का बनाया जाएगा। आपको मजदूरी समय पे मिलेगी। नई नई योजनाएं मनरेगा में भी मिलेंगी।
इसके साथ साथ मेरे किसान भाइयों और बहनों के लिए एक अलग बजट बनेगा, जिसके जरिए आपको ये बताया जाएगा कि कौन सी योजनाएं, कितनी पूंजी खर्ची जाएगी आप पर और किस तरह से उनको सफल, उन योजनाओं को सफल बनाया जाएगा। किसानों के लिए हर डिस्ट्रिक्ट में यह भी सोच है कि छोटे-छोटे फूड पार्क बनाए जाएंगे, जिससे आपकी उपज सीधी देश भर के बाजारों से जुड़ जाएगी। जो दुकानदार और छोटे उद्योगपति जीएसटी से त्रस्त और परेशान हैं, जिनकी कमर इस भाजपा की सरकार ने तोड़ डाली है, उनको एक बार फिर मजबूत करने के लिए उस जीएसटी को एक ही मात्र एक सरल जीएसटी में बदलने के लिए कांग्रेस ने अपना मन बना लिया है। जो मेरे आदिवासी बहन भाइयों के लिए कानून कांग्रेस ने लागू किए थे, उन कानूनों को दोबारा से लागू करना और मजबूत करने की जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी लेगी। इसीलिए मैं आज आप सबसे आग्रह करती हूं कि वोटिंग के दिन जिस समय आप पोलिंग पे जाएंगे और किसी पार्टी के पक्ष में बटन दबाएंगे, तो मेरी बातों को याद रखिए और उन पर थोड़ा ध्यान दीजिए, क्योंकि जो मैं कह रही हूं वो आपकी भलाई के लिए कह रही हूं। आपके सामने खड़े हुए कभी मैं आपके सामने झूठ नहीं बोल सकती। सच्चाई ये है कि ये सरकार आपके हित में काम नहीं कर रही है। जो आपकी किसान की बीमा का पैसा है वो भी दस हजार करोड़ बड़े-बड़े उद्योगपतियों की जेब में जाता है। आज स्थिति ये है कि कांग्रेस पार्टी किसान के कर्ज माफ कर रही है, भाजपा के नेता हमारा मजाक उड़ाते हैं, हमें झूठा कहते हैं और ये कहते हैं कि अर्थव्यवस्था में पैसे ही नहीं है गरीबों को देने के लिए, किसान के कर्ज माफ करने के लिए। सच्चाई क्या है बहनों और भाइयों, पांच सौ पचास हजार करोड़ रुपए इन्होंने बड़े-बड़े उद्योगपतियों को माफ किए हैं। ये स्थिति है, ये सच्चाई नहीं कहते, ये आपको झूठ झूठ से गुमराह करना चाहते हैं ताकि इनकी सत्ता बनी रहे, ये सत्ता में रहें और आपको कुचल जाएं, इस लोकतंत्र को तोड़ डालें। इसीलिए ये चुनाव सबसे महत्वपूर्ण है। इस चुनाव में सोच समझकर अपना वोट दीजिए। कांग्रेस को जब आप मजबूत बनाएंगे तो आप अपने आप को मजबूत बनाएंगे, आप अपने बच्चों का भविष्य मजबूत बनाएंगे, आप अपने क्षेत्र, अपने प्रदेश, अपने नौजवानों, किसानों और अपने भाई बहनों को मजबूत बनाएंगे। मैं आग्रह करती हूं कि भारी बहुमत से आप कांतिलाल भूरिया जी और कांग्रेस के तमाम उम्मीदवारों को मध्य प्रदेश की धरती से विजयी बनाकर देश भर में देश भर में ये ऐलान कीजिए कि ऐसा अब नहीं चलेगा कि देशवासियों को एक ऐसी सरकार चाहिए जो जनता की हित में काम करे और जनता का आदर करे। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बहुत ध्यान से मेरी बातें सुनी। जय हिंद।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे Hindustan Ki Aawaz यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि आपको हमारे वीडियो का लेटेस्ट अपडेट मिल सके, जो कि बिल्कुल मुफ्त है।